मेरे पर दबाव नहीं चलेगा nitish kumar का। मैं भी आज आज दबाव में हूँ, रहूँगा, वो है हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद जी। लेकिन मैं मुद्दों पर सहमत नहीं हूँ nitish kumar से, पहले भी, अभी भी और कभी भी नहीं।
2022 में आप मंत्री बने, नई नई सरकार बनी, क्यों, मतलब ऐसा क्या था कि आप कुछ दिन ही मंत्री रह पाए? और मतलब क्या nitish kumar ने तेजस्वी यादव पर प्रेशर डाला, लालू जी पर प्रेशर डाला आपको हटाने के लिए, क्या किया उन्होंने?
देखिए, जब सरकार गठबंधन में हो तो बहुत चीज़ें दबाव में होती हैं, बातें सरकार चलाने में, लेकिन उन दबावों से मैं व्यक्तिगत तौर पे मुक्त हूँ, मेरे पर दबाव नहीं चलेगा nitish kumar का।
हम्म।
सच में अगर हम दबाव में हैं आज, मैं भी आज आज दबाव में हूँ, रहूँगा, वो है हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद जी और राष्ट्रीय जनता दल का ही मेरे पर नियंत्रण है, जैसे वो चाहेंगे।
किसी पर तो दबाव बना ना।
और मैं मतदान करता हूँ, अब पार्टी कहती है कि आप वोट दे दीजिए सरकार बनाने में, तो मैं देता ही देता हूँ, लेकिन मैं मुद्दों पर सहमत नहीं हूँ nitish kumar से, पहले भी, अभी भी और कभी भी नहीं।
यानी यानी लालू जी के कहने पर आपने रिजाइन किया।
वो हमारे नेता हैं, उन्होंने ही कहा था बनने के लिए, उन्होंने ही कहा था कि नहीं रहना है, तो मेरे लिए महत्व ही नहीं रखता, मैं बनना ही नहीं चाहता था। अब वो कहे कि बन जाओ तो मैं बन गया, उनकी इच्छा हुई कि नहीं रहना है तो मैंने, हालाँकि उन्होंने बहुत साफ शब्दों में नहीं कहा कि रह हट जाओ, उन्होंने कहा था कि अपने बयान में संशोधन कर लो। मैं उनको कंडेम नहीं करना चाहता अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष को, तो मैंने कहा मैं अपने बयान में कोई संशोधन करने में असमर्थ हूँ, इसीलिए इस्तीफा देना ही मेरे लिए श्रेयस्कर रहेगा, और मैंने इस्तीफा दे दिया।
अच्छा, एक कयास जो nitish kumar के साथ जुड़ चुके हैं वो ये कि क्या वो फिर पलटी मारेंगे। जिस तरीके के बयान उन्होंने बीते दिनों तेजस्वी यादव की मौजूदगी में 2005 से पहले का शासनकाल याद दिलाया, या अटल बिहारी वाजपेयी और अरुण जेटली को श्रद्धांजलि दी, हालाँकि ये उनका व्यक्तिगत रिश्ता वो कहते हैं और ये मसला भी उनका व्यक्तिगत है। आप किस तरीके से देखते हैं, क्या nitish kumar वापस बीजेपी के साथ जा सकते हैं?
व्यक्तिगत जुड़ाव और लगाव पर मैंने भी कहा कि मेरे nitish kumar से व्यक्तिगत लगाव और जुड़ाव है, लेकिन मुद्दे पर हम असहमत हैं दोनों। तो हम उन, लेकिन उनमें अंतर है। व्यक्तिगत स्तर पे जुड़ाव लगाव वाजपेयी जी और जेटली साहब के साथ उनके वैचारिक और राजनीतिक मुद्दों पर भी सहमति है, ध्यान दीजिए। उनके केवल व्यक्तिगत रिश्ते नहीं हैं, सार्वजनिक रिश्ते हैं दोनों। व्यक्ति के रूप में रिश्ते तो राजीव गांधी से भी बहुत प्रसन्न रहते थे वाजपेयी जी, बहुत कहते थे, लेकिन जहाँ वो राजनीति थी मुद्दे पर वो दोनों असहमत थे, दोनों अलग-अलग दल चलाते थे। nitish kumar मुद्दे पर सहमत नहीं है, दोनों एक साथ हैं बीजेपी के नेता। उनकी जो थोड़ी बहुत अंतर है, अंतर है वो है नेतृत्व को लेकर। वर्तमान वो मोदी जी और अमित शाह से उनकी लड़ाई व्यक्तिगत हो सकती है, किन कारणों से वही जाने, लेकिन यह व्यक्तिगत मसला है, वैचारिक आधार पर नहीं विरोध में nitish kumar. इसीलिए लोग अनुमान, अनुमान लगाते हैं कि उनको बीजेपी में जाने में कोई दिक्कत नहीं है, असहज नहीं है।
बीजेपी से कोई बैर नहीं उन्हें।
कल भाजपा ने अपना नेतृत्व किन्हीं कारणों से चेंज कर लिया तो वो वहाँ चले जाएँगे दोबारा।
इसमें उनको कोई दिक्कत नहीं आने जाने में। मैं व्यक्तिगत तौर पे मुझे कहिएगा कि nitish kumar के साथ जाइएगा, राजनीति में मैं कभी नहीं जाऊंगा, असंभव,
बीजेपी से कोई बैर नहीं है उन्हें, यानी nitish kumar को बीजेपी से कोई बैर नहीं है।
एकदम सौ फीसदी कहीं कोई बैर नहीं है उनका, कहीं दूर दूर तक बैर नहीं है। उनके भाषणों में, उनके बयानों को देख लीजिए आप, ढाई करीब साढ़े चार या पाँच साढ़े चार महीने की सरकार हो गई, आप एक भी बार देखिए। वो तो कहते हैं कि आप लोग अच्छे आ, अगर आ, ऐसा काम नहीं किए होते, वो ऐसा काम क्या आरोप लगाते हैं सभी को मालूम है कि भाजपा ने उनको सीटें हरवा दी थी, वो जो जिस जैसा उनका आरोप है वो तो हारने वाले थे। ये कोई नहीं कहते कि जो पैंतालीस चौवालीस पाए हैं वो भाजपा के चलते पाए हैं। उनकी अपनी क्या हैसियत है Bihar में? उनकी हैसियत पाँच सीट की है nitish kumar का Bihar में। अलग लड़के देख ले, ये लड़के जब भी देखे हैं आप याद करिए दो हज़ार पंद्रह में चौदह में वो अलग लोकसभा चुनाव लड़े थे, कितने सीटों पे Bihar में वो आगे थे।